धूम धाम की बात अंद विश्वास की बात धागा गोली तावीज की बात ब्यास पीट पर बैट के मत करो मैं तो कहता हूँ ब्यास पीट पर बैट के किसी के भूत प्रेत भी मत उतारो ये ब्यास पीट भूत प्रेत चुड़ल उतारने के लिए है नहीं माराज ये ब्यास पीट इंसान बनाने के लिए है भगत बनाने के लिए है यहां प्योर बिवेक और ग्यान नहीं बाटना चाहिए प्योर ग्यान बाटना चाहिए प्योर बिवेक बाटना चाहिए क्यों कि मैं नहीं कह रहा है स्वामी रामायन में तुलसिदास कह रहे हैं तुल्चिदाज कहते हैं कि सत्संग के बगैर विवेक कभी पैदा हो सकता नहीं है बिन सत्संग विवेक नहोई राम कृपा बिन सुलब नहोई राम की कृपा के बगैर सत्संग सुलब नहीं है और सत्संग के बगैर विवेक सुलब नहीं है कॉलेजी स्कूल में, कॉलेजी स्कूल में आप कितना भी ज्ञान ले आओ, कितना भी, आपको जितना पटे उतना ले आओ, पर बिवेक नहीं ला सकते, कॉलेजी स्कूल में आप ज्ञान ले आएंगे पर बिवेक नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ सतसंग नहीं है, वहाँ लट संग है जितना अत्याचार बढ़ रहा है वो काँ बढ़ रहा सब जानते हैं कारखाना कि बोलिए हम क्या सीखने जाते हैं स्कूल और कोलिज में और क्या सीख यह उत्पात कर रहें क्या क्या खेलरेंगे बताओस ए रिस महामसत्संग में आएगा थी महत्मा संद के पास में आएगा तो और ऐसे खेल खेलेगा जो हो रहा है समाज में वॉस्माजम goal जो हो रहा है उसी चल चरित्र को बचाने के लिए भगवान के चरित्र सरवन करना चाहिए बालकों को बच्चों को युवाओं को और सभी व्रद्ध है व्रद्ध लोग भी बिगड़े हुए पड़े सब लतड़ पतड़ सने हुए पड़े मारा इसलिए पेट में जो कीडा ह पेट में जो अंडा है, पेट में जो बच्चा है, उस बच्चे से लेके मरते समय तक प्रतेक मनुष्य को भगवान की कथा सुननी चाहिए, पेट के बच्चे को भी कथा सुननी चाहिए, पालना में बच्चे को कथा सुनाओ, दूद पिलाओ बच्चे को, बोटल से, आचल स से कथा सुनाओ पहले दादियां मम्मियां यही कथा सुना सुना के बोजन कराती दूद पिलाती है दूद पीलो में कहानी सुनाओंगे दूद पीलो में कहानी सुनाओंगे और अब क्या सुनाओंगी दूद पीलो अब तो आप समझ घे होंगे दूद बच्चा पीता ही नहीं बिना मोबाइल आन कीये मोबाइल चलाके ओन करके पन पन टुन पन ऐसी आवाज आने चाहिए यहां से वहां कुछ कूदना चाहिए कारटून मोबाइल में तब तो वो खाना खाता है नहीं तो बिना उसके खाना नहीं जा रहा है बच्चों को बोली ये बड़ा कठी ने सुन सकते हैं सारे महत्माओं ने आकर के भगवान सूत जी को गुरु मान लिया और चरणों में प्रणाम कर लिया अनुग्रह ले लिया और बैठ गए सद्गुरु भगवान सूत जी ने कहा तुम्हारा कल्यान होगा इस्थान बैठ किर कठा सुनो क्या सुने तो कहा तम भागवत तम करमत सयोगे सत कर्म भूयंत जाताम प्रभू स्रीमत भागवत कठा स्रवन करो और जब तुम कठा स्रवन करोगे तो तुम्हारे जीवन में सत कर्म का प्रारम हो जाएगा और सत कर्म का जब प्रारम हो जाएगा तो अपने आप ही खल्यान होने के मार्ग खुल जाएंगे रस्ता खुल जाएंगे बंदूओ दो प्रकार के करम अच्छे होते ही एक सुभ करम होता है एक सत करम होता है सुभ करम जो होता है उससे फल मिलता है कि आपको गाड़ी, घोड़ा, बंगला मिलेगा सुभ करमों का फल है यह आप भंडारा देरो, दान करदो मंदिर बनवादो, स्कूल खुलवादो यह सेवा करदो, वो सेवा करदो यह सारी सेवाइं आपको सुभ करम में गिनी जाती है इन सेवाओं को करने से आपका गाड़ी, घोड़े, बंगले, बाल, बच्चे, नोकरी, चाकरी, पैसा यह सवाएगा पर सरीर में रोग आएंगे, तुमारे सरीर में रोग और सरीर में रोग भी नहीं चाहिए, धन्दौलत भी चाहिए, आनंद भी चाहिए और मुक्त होना चाहिए, तो सतकरम कर लो, सतकरम, सतकरम सदकर्म क्या है सदकर्म वो है जिसमें अपनी कोई चाह नहीं जगत का कल्यान हो जाए मेरा कल्यान हो जाए सबके कल्यान में अपना कल्यान सबकी उन्नती में अपनी उन्नती सबके सुख में अपना सुख जो समझते हैं उसको सदकर्म कहते हैं सुब करम क्या जो मैंने अभी बताया प्यासे को पानी पिलाना सुब करम है तुमें सरवत मिलेगा भूके को रोटी खिलाओ चटनी रोटी तुमें चप्पन परकार के भोजन मिलेगे नंगेको सुती कपड़ा देदो तुमें रेसम के कपड़े मिलेंगे ये फले सुबकर्मों का पर सुबकर्म का फल भोगने से खत्म हो जाता है सतकर्मों का फल भोगने से खत्म नहीं होता भगवान तक लेके जाता है जन्म जन्मों तक रहता है इस जनम में उस जनम में उस जनम में उस जनम में हर जनम में जितनी बार भी जनम लेना पड़े मनुष्य का मिलेगा पहला नंबर और दूसरा महान बुद्धी महान आत्मा और महान माता पिता महान समाज प्राप्त होगा सत करम करने से आज भगवान सूत जी ने 88,000 रिशियों को सत करम करने की बात, सत करम करने की आग्या के तो भगवान सूत जी जब आग्या कर रहे हैं तो 88,000 रिशियों में से एक रिशी को अध्यक्ष बना दिया जिनका नाम है सोनक रिशी सुनक जी से कहा कि आप ही गुर्देव से पूछो परस्ण तो भगमान सूत जी से पहला परस्ण पूछा कि यह सत्कर्म क्या है सत्यम्रवर्ति यथा मूलम करमम्हो शनमफल सत्कर्म जिस करम को करने से जगत का कल्यान परमात्मा का भी कल्यान वह करम सत्कर्म है वो क्या कर्म है? तो कहा भागवतम कर्मम भोशनम भागवत कर्म सत्कर्म है पुरान की कथा बचवाओ भागवत की कथा कर्वाओ यग्य करके सारे ब्रह्महंड को भोजन कर्वाओ ये सत्कर्म है कौनसा? ग्यान यग्य और हवन यग्य ये दोनों सत्कर्म में आते हैं बंदू हो आप अगनी में जो अगनी में स्वाहा स्वाहा करते हो ना वो भी भागवत कर्म है वो भी सत्कर्म है और सत्कर्म जो होता है वो दुस्मन का भी कल्यान करता है आप अपने घर में कितने भी दरवाजे लगा के हवन कर लो फिर भी पड़ोसी के घर जाएगी खुश्बू रुक नहीं सकती कितना भी रोक लेना पर पड़ोसी के घर जाए बगेर खुश्बू रह सकती नहीं है दुस्मन को भी तार दे वो सत कर्म है ये भागवत अरे भैया ललत यादब जी ये कथा तुमने की य कहिए खर्चा गिया है तो इसको अपने घर में कर लेते एक कांगन में गुरू जी और तुम तीन लोक शुन लेते इसलिए ये कता सतकरम बन जाती है अपने आपतारने वाली उबारने वाली धन्य करने वाली बन जाती है अपनों का तो सब कल्यान चाहते हैं अपनों के साथ में तो हम सब जुड़े ही हैं पर हम सब को अपना मानते कव हैं जब बुद्धी सतकर्मी हो जाएं जब विचार सतकर्मी हो जाएं तम भागवतम यधा कर्मम देवस्यलोकम जभूशनम भरमात यथा योगे स्वरम देवे कृष्ण बल्लभग सतकर्म का व्याख्यन सुनाया सूत जी ने और फिर भगवान सूत जी ने जब सतकर्म की परिवासा जानी तो फिर कहां ये भागवत क्या है तब भगवान कहते हैं भक्ति ग्यान बैराग्य और मुक्ति का जो वचन है वो भागवत है भगवत भगवत भग ऐश्वर धातु है भक्ति से समस्त संसार के एश्वरी आ जाते है आयू विद्या यस बल ये सब भक्ति से प्राप्त हो जाता है आयू आप पैसों से नहीं खरी सकते अगर पैसों में आयू होती तो टाटा विरला रिलाइंस से लेकर अम्मानी अडानी सबको आयू प्राप्त हो जाती पर नहीं होगी धन से आयू नहीं मिलती धन से जीवन नहीं मिलता धन से नीद नहीं मिलती दे से भूख नहीं मिलती और धन से पचन नहीं होता धन से सुख नहीं होता धन कब सुख देता है जब पुन्य उदे हो जाए तो धन काम आता है अगर हमारे पुन्य नहीं उदे होंगे कृपा नहीं होगी राम जी की तो हमारा धन हमारे काम नहीं आता है धन पढ़ा रहे जा हमारे जीवन से प्राण चले जाते हैं पता ही नहीं चलता कम मौत आई खट खट हो जाता है भक्ति देने वाली ज्यान देने वाली बैराग देने वाली मुक्ति देने वाली जो कथा जो विचार जो प्रवचन वो कौन है तो का भगवान स्री हरी भगवान स्री कृष्ण के ज उन्हें सुनकर आदमी भगत बन जाता है। भगवान श्री कृष्ण की चरित्रे से हैं जिन्हें सुनकी भक्ति खुद प्रगट हो जाती है। श्री के रूप में, राधा के रूप में और श्री राधा के रूप में जब भक्ती प्रगट हो जाती है तो मुक्ती तो दासी है उनके